ऐसे कहते हैं ना कि पुलिस प्रशासन अपनी ईमानदारी से काम नहीं करती। काश अगर पुलिस ईमानदारी से काम करे तो लोगों का, फरियादियों का पुलिस के प्रति जो है सो विश्वास बढ़ेगा। और शायद यही कारण है कि पुलिस काम नहीं करती और फरियादी मारे मारे फिरते हैं, परेशान हुए फिरते हैं, पुलिस को तरह तरह की बातें भी करते हैं। लेकिन आज की जो सच्ची घटना आपको बताने वाले, दरअसल इस घटना को सुनने के बाद आपको बहुत साफ साफ लग जाएगा कि पुलिस अपना काम ईमानदारी से करे तो इस तरह के लोगों की दिक्कतें ना हो। दरअसल 22 अगस्त 2022 का ये वाकया होता है। एक हिंदू नेता होते हैं, हिंदू नेता जो सनातन धर्म की रक्षा के लिए अपनी आवाजें उठाते हैं, जो गौ रक्षा करते हैं, जो कि जीव जंतुओं की रक्षा करने के लिए आवाजें उठाते हैं, इसीलिए उनके कई तरह के दुश्मने भी बन चुकते हैं। 12 अगस्त 2022 को जैसे एक दरवाजा खुलता है, दरवाजे के ऊपर एक चिट्ठी पड़ी होती है। चिट्ठी भेजने वाला होता है सलमान सिद्दीकी। लिखा होता है कि तुमने पीआईएल डाल करके उसमें मुसलमानों के जो बुचर खाने हैं वो बंद कर दिए हैं, उससे इतना नुकसान हुआ तुम इस बात को जानते नहीं हो। बम लगा करके तुम्हें उड़ा दिया जाएगा, तुम्हें मार दिया जाएगा। जैसे ही उस हिंदू नेता को चिट्ठी मिलती है, दौड़ता हुआ उसी थाने जाते, थाने कहता है कि साहब मेरी जान को खतरा बना हुआ है, मुझे सुरक्षा दिया जाए और मेरी मदद की जाए। पुलिस ने इस चिट्ठी को बिल्कुल भी गंभीरता से नहीं लिया। जैसा पुलिस को ईमानदारी से काम करना चाहिए था, पुलिस ने पूरी ईमानदारी से काम किया ही नहीं था। कुछ दिन बीत जाते हैं, 21 अप्रैल 2023 को कार लेकर के घर से बाहर निकला हुआ और जैसे हिंदू नेता अपनी कार के भीतर बैठते हैं जाकर के, तो उसके पीछे वाले सिरे पे जो वाइपर लगा होता है उसके ऊपर एक चिट्ठी पड़ी हुई होती है, एक कागज होता है वो एक ए फोर साइज का, उसमें मुस्लिम गुड्डू नाम के एक व्यक्ति ने धमकी दी थी और 22 लाख रुपए की उससे रंगदारी मांगी थी कि कहा था कि तुम जैसे लोगों की वजह से ही हमारा अरबों रुपए का नुकसान हो गया, पैसे पहुंचा देना प्रयागराज, नहीं तो तुम अपने जान से हाथ धो बैठोगे। फिर उस कागज को लेकर के सीधे थाने पहुंचता, कहता कि एफआईआर दर्ज कर लो साहब, मेरी इस मामले में मदद कर दो। पुलिस एफआईआर तो पहले वाले में भी दर्ज करती है, दूसरे बार मामले में भी दर्ज कर लेती है। पहले वाले मामले में भी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को भी धमकी दी, दूसरे मामले में भी योगी योगी आदित्यनाथ को ही धमकी थी, ठीक बम से उड़ाने के लिए। लेकिन पुलिस इस मामले को गंभीरता से ले ही नहीं रही थी। लेकिन तीसरी एक और चिट्ठी नहीं आती, बल्कि एक ईमेल आईडी से एक मेल आता है, जिसके भीतर ये बताया जाता है कि राम मंदिर को बम से उड़ा दिया जाएगा। बस इतना ही था कि पुलिस सक्रिय हो जाती है, मामले की जांच पड़ताल करती है। जांच पड़ताल करने के बाद जो सच सामने होता है, उस सच को सुनने के बाद हर कोई परेशान हो जाता है, हैरान हो जाता है कि आखिरकार कोई इंसान ऐसा कैसे कर सकता है। नमस्कार, मेरा नाम जितेंद्र कुमार, आप देख रहे हैं Study Safar Tak। आज की सच्ची घटना जो आपको बताने वाले हैं, दरअसल यह घटना होता है उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ शहर की। लखनऊ बाद जो इसकी शुरुआत होती है 22 जनवरी 2024 को अयोध्या के भीतर राम मंदिर की भव्य प्राण प्रतिष्ठा होनी है, इसको लेकर के तैयारियां पूरी की जा रही है और जगह जगह जो है इनविटेशन भेजे जा रहे हैं, बड़ी बड़ी हस्तियां भी इसके भीतर शामिल होने वाले हैं। दरअसल इसी दिन नवनिर्मित मंदिर के भीतर रामलला विराजमान होंगे।
चार हज़ार संत आएँगे, बाईस सौ बड़े बड़े हस्तियाँ भी साथ ही आएँगे। इसके लिए राजनेताओं को, खिलाड़ियों को, हीरो हीरोइन जो है, उद्योगपति, ये बड़े बड़े हस्तियों को वीवीपीआईपी को वीवीआईपी लोगों को इनवाइट किया गया। जब राम मंदिर की बात आता है तो जैसे ही प्राण प्रतिष्ठा की बात होती है तो करोड़ों जो भक्त होते हैं वो जाकर के वहाँ दर्शन करने के लिए लाइन में लगे हुए हैं। वो कहते हैं कि वहाँ होटलों में भी जगह नहीं है, रहने के लिए भी जगह नहीं है, इतने लोग वहाँ पहुँच रहे हैं क्योंकि बात आस्था से जुड़ा हुआ होता है। इसी दौरान 19 नवंबर 2023 को एक मेल I am Ansari Khan इस नाम से एक मेल जारी होता है और मेल जब जारी होता है तो उसके भीतर धमकी दी जाती है साफ साफ कि राम मंदिर को बम से उड़ा दिया जाएगा। साथ ही ये समय बीतता है, कुछ समय के बाद इनके 27 दिसंबर 2023 को एक और मेल जारी किया जाता है जुबैर खान के नाम से। इसके भीतर भी करीब करीब सेम बातें, यही सारी बातें लिखे होते हैं। और राम मंदिर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, एसटीएफ के चीफ अमित जी और देवेंद्र तिवारी, इन तीनों को जो बम से उड़ाने की जो धमकी जब दी जाती है तो फिर मामला पुलिस प्रशासन के भीतर हड़कंप मच जाती है। दरअसल देवेंद्र तिवारी जो होते हैं ये अपने ट्विटर हैंडल से उस चिट्ठी को जो मेल के माध्यम से जो इनको मिले थे उसको अपलोड कर देते हैं और कहते हैं कि पुलिस को भी टैग करते हैं, मुख्यमंत्री को टैग करते हैं, कई बड़े बड़े अधिकारियों को टैग करके बताने की ये प्रयास करते हैं कि देखो मेरी जान को भी खतरा बना हुआ है, राम मंदिर की भी जान को खतरा बना हुआ है, मुख्यमंत्री की जान को भी खतरा बना हुआ, एसटीएफ चीफ अमिताभ यश को भी जान का खतरा बना हुआ। पुलिस ने इस मामले में जांच पड़ताल करना शुरू कर दिया। दरअसल देवेंद्र तिवारी है कौन, इसके बारे में थोड़ी बात करते हैं कि भारतीय किसान मंच की अध्यक्ष हैं, भारतीय गौ सेवा परिषद एक इन्होंने एनजीओ भी खोल रखा है, उसके भी ये अध्यक्ष हैं। लखनऊ के डम कॉम्प्लेक्स में ये रहते भी हैं और इनका जो मूल जो एड्रेस है वो लखनऊ के भीतर जो बंदरा थाना लगता है वहाँ के रहने वाले होते हैं। जैसे ही चिट्ठी मिलते हैं टैग करते हैं ट्विटर के ऊपर, अखबारों में चीजें छप जाती है, टीवी स्क्रीन पे भी देखने को मिलता है, न्यूज भी आते हैं। और ये बहुत बड़ी बात होती है अपने आप में कि एक तरफ राम मंदिर की सुरक्षा को लेकर के तमाम बड़े बड़े इंतजाम भी किए जा रहे हैं और इस बीच में धमकी मिलना अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है। शायद उत्तर प्रदेश की सरकार को सीधे सीधे चुनौती देना था। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जो हैं वो पुलिस के आला अफसर से बातचीत करने के प्रयास किया, कहा इन मामलों को त्वरित देखा जाए, आखिरकार बात क्या होती है। इसके बाद डीजीपी लखनऊ ऑफिस से एसटीएफ के चीफ अमिताभ यश को आदेश होता है कि इस मामले की जांच पड़ताल करिए, किसने मेल किया, कब मेल किया। पहला मेल 19 नवंबर 2023 को आता है, दूसरा मेल 27 दिसंबर 2023 को आता है, जिसमें जिसने वो मेल किया, अब उस मेल का सिर्फ एक स्क्रीनशॉट होता है, बाकी कहाँ से आया, कैसे आया, अब मेल आईडी इसकी पड़ताल करना जब पुलिस प्रशासन ने शुरू किया तो जिसने वो मेल किया था शायद उसको ऐसा लग रहा था कि कभी वो पकड़ा ही नहीं जाएगा। लेकिन पुलिस अगर अपनी ईमानदारी से काम करना शुरू कर दे, अगर सच्चाई से काम करे, तो अपराधी चाहे जितना भी शातिर हो, अपराधी चाहे कहते हैं ना कि ज़मीन के साथ तह के भीतर भी अगर वो रहे, तब भी उसको खोद करके पुलिस प्रशासन बाहर निकाल लेगा। तो यहाँ पे मुख्यमंत्री, अधिकारी बड़े बड़े लोगों का जो आदेश होगा था पुलिस को कहीं ना कहीं ईमानदारी से काम करना ही था। पुलिस ने जैसे ईमानदारी से काम करना शुरू किया तो इसके भीतर दो नामे सामने आते हैं। एक नाम होता है पहाड़ सिंह और दूसरा नाम होता है ओम प्रकाश। ओम प्रकाश और ताहर सिंह, एक इंडियन इंस्टीट्यूट पैरामेडिकल साइंस का एक जो इंस्टीट्यूट होता है, उसमें पहाड़ सिंह जो होता है सोशल मीडिया प्रभारी होते हैं और इसी इंस्टीट्यूट के अंदर ओम प्रकाश पीए होते हैं, जो पर्सनल असिस्टेंट रखे होते हैं, वो होते हैं। इन दोनों के बारे में जब पूरा पता निकाला जाता है तो पता चलता है ये एक दुकान से मोबाइल खरीदा, लखनऊ का एक नाका जगह पड़ता है, अमन मोबाइल सेंटर होता है, वहाँ से अलग अलग दो मोबाइल खरीदते हैं। दोनों मोबाइल खरीदने के बाद दो ईमेल आईडी बनाते हैं, दोनों मिलकर के I am Ansari Khan और जुबैर खान के नाम से। जब ये ईमेल आईडी अपने नाम बदलते हैं, अपने नाम बदलने के बाद ईमेल आईडी क्रिएट करने के बाद और सीधे सीधे धमकी दे देते हैं, यानी राम मंदिर को भी लपेट लेते हैं, साथ ही उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को भी भी लपेटते हैं और एसटीएफ के चीफ जो होते हैं उनको भी और एक हिंदू नेता होते हैं देवेंद्र तिवारी, इनको भी। अब जैसे ही धमकी वाली बातें आती है, पुलिस ने इन दोनों की गिरफ्तारी के लिए तमाम दबिशें देना शुरू कर दिया और कड़ी मशक्कत के बाद 3 जनवरी 2024 को इनको गिरफ़्तार कर लिया जाता है, ताकि ऐसा ना हो कि सचमुच ये लोग बमबारी कर दे। अब नाम जिस नाम से धमकी दी गई थी वो नाम तो मुस्लिम होता है, लेकिन धमकी देने वाले लोग हिंदू हिंदू युवा होते हैं। ये कौन है, क्या मामला होता है, पुलिस जब जांच पड़ताल में जुटती है तो पता चलता है इंडियन इंस्टीट्यूट पैरामेडिकल साइंस जो के बाई वाईफाई का इस्तेमाल किया गया था। इसमें उनके वाईफाई का जो आईपी एड्रेस निकलता है उसी से मेल भेजा गया था और इसके मालिक का जब पता करने की कोशिश करते हैं तो ये पता चलता है कि मालिक इसका कोई और नहीं बल्कि देवेंद्र तिवारी होता है। वो देवेंद्र तिवारी जिसको पहले 22 22 अगस्त 2022 को धमकी मिल रही थी और फिर 21 अप्रैल 2023 को आ, एक चिट्ठी दी जाती है और चिट्ठी देने वाला कोई और नहीं मुस्लिम गुड्डू होता है। दरअसल ये जो टाइम का जो दौरान होता है ये टाइम इसलिए भी क्योंकि समय उमेश हत्याकांड होता है, उमेश हत्याकांड जब होता है तो उसके बाद जो है फिर ये मामला पूरे देश भर में हाईलाइट होता है। उमेश हत्याकांड के भीतर वो एक मुस्लिम गुड्डू नाम का व्यक्ति होता है, वो सोशल मीडिया पे एक सीसीटीवी फुटेज होती है जो लगातार वायरल होती है। एक व्यक्ति ने सफेद शर्ट पहने हुआ, पैंट पहन करके और हाथ में बैग होता है, वो बम निकाल रहा है और दबा दब फेंक रहा होता है, लगातार वो फेंक रहा होता है। उसी ने चिट्ठी भेजी है और जब चिट्ठी देवेंद्र तिवारी को भेजी जाती है तो देवेंद्र तिवारी थाने पहुंचता है। थाने पहुंचने के बाद अपनी सुरक्षा की मांग करता है, कहता है कि साहब मेरी जान को खतरा बना हुआ है, मुस्लिम गुड्डू ने मुझे चिट्ठी भेजी है और पहले भी एक चिट्ठी आ चुकी थी, लेकिन पुलिस इस मामले को इतना गंभीरता से नहीं ले रही थी। लेकिन जब पुलिस ने इस गंभीरता से लिया और उसमें दो लड़कों को पकड़ा जाता है, पहाड़ सिंह और दूसरा ओम प्रकाश, जो कि गोंडा के रहने वाले होते हैं, और जो पुलिस ने गिरफ़्तार करती है तो इस इंस्टीट्यूट से इनका ताल्लुक निकलता है और इंस्टीट्यूट से ताल्लुक जब निकलता है तो ये पता चलता है वो इंस्टीट्यूट किसी और का नहीं बल्कि देवेंद्र तिवारी का होता है। जिसको धमकी दी जा रही थी, बल्कि वही धमकी दिलवा रहा था। उससे पूछा जाता है कि आखिरकार क्या बात है कि तुम धमकी क्यों दिलवा रहे थे? या तुम दोनों लोगों से जो जो एक सोशल मीडिया को हैंडल करता था, एक पीए था, उनसे ये पूछा गया कि जो तुम्हारा मालिक है, वो खुद को ही धमकी क्यों दिलवा रहा था? क्या मामला था? वो कहता है, साहब, ये सनातन धर्म की रक्षा करने के लिए लगातार तत्पर रहते थे जीव जंतु की रक्षा करते थे, बूचड़खाने बंद कराने की कोशिशें करते थे, लेकिन जो इनको मिलना चाहिए था, जितना नेम फेम मिलना चाहिए था, जितने ऊँचे ओहदे पे इनको जाना चाहिए, ये उतने ऊँचे ओहदे पे जाना ही रहते थे, इसलिए लगातार टेंशन में रहते थे। उन्होंने सोचा कि कुछ दो चार सिपाही सुरक्षा में रहेंगे तो भौकाल बना रहेगा, अपने नेतागर्दी भी बहुत अच्छी चलेगी, इसलिए 12 अगस्त 2022 को एक चिट्ठी भेजी थी, लेकिन चिट्ठी का कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलता। पुलिस ईमानदारी से जाँच नहीं करती। इसके बाद 21 अप्रैल 2023 को फिर से एक चिट्ठी डाल दी जाती है, लेकिन उस चिट्ठी को भी गंभीरता से नहीं लेते हैं। इस बार सोचा कि कुछ और बड़ा धमाका करें, जैसा बड़ा का धमाका करेंगे मामला हाईलाइट हो जाएगा और पुलिस पकड़ नहीं पाएगी, क्योंकि जो जितने भी सबूत है वो तब तक मिटा चुके होंगे। जहाँ से मोबाइल खरीदे दोनों, मोबाइल का इस्तेमाल सिर्फ़ ईमेल आईडी क्रिएट करने के लिए किया गया था और साथ ही एक ईमेल आईडी क्रिएट करने के बाद धमकी देने के लिए और धमकी दे करके दोनों मोबाइलों को जला करके राख खाक तब तक कर दिए थे ताकि कोई सबूत ही नहीं रहेगा। लेकिन उनको सबूत अपने लिए खत्म कर लिया था, लेकिन इंटरनेट की दुनिया में सालों साल तक बनी रहती है। पुलिस ने जब उनके आईपी एड्रेस के हिसाब से पता किया था, वो वाईफाई निकला और उनके इंस्टीट्यूट का एड्रेस निकल गया। पुलिस ने इनको गिरफ़्तार कर लिया। गिरफ़्तार करने के बाद ये पता चल जाता कि हाईलाइट होने के लिए, बड़ा नेता बनने के लिए, सुरक्षा हासिल करने के लिए ये सब काम कर रहा था। तो लोगों को काफी अफसोस हो रहा था कि एक हिंदू नेता ने मुस्लिम बन करके किस तरीके से धमकी दे रहा था। इससे शायद बहुत बड़ा बवाल भी हो सकता था देश में, कुछ लोग आमने सामने टकरा भी सकते थे, दंगा भी भड़क सकता था। लेकिन पुलिस ने ईमानदारी से काम करके आरोपियों को गिरफ़्तार करके और उनको जेल भेजा है। अब वो जेल के भीतर रहेंगे, सुरक्षा भी उनकी <laughs> पूरी सरकारी होगी और कहते हैं जेल के भीतर कोई परिंदा भी पर नहीं मार सकता, बाहरी कोई ताकत उसमें हमला भी नहीं कर सकती, इसलिए सुरक्षा तो उनको मिल ही गई, लेकिन जेल के माध्यम से मिला। साथ ही वो फ़ेमस भी होना चाहते थे। आ, बहुत सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे ये पूरा वायरल हो रहा है, आ, उनको कहीं ना कहीं पॉपुलर भी हो गए। एक हिंदू नेता ने मुस्लिम बनकर के किस तरीके से धमकी दी है, इन्होंने अपना शॉर्टकट का रास्ता अपनाया और पूरी जिंदगी को कहीं ना कहीं बर्बाद कर लिया। पुलिस ने इस मामले में जो एफआईआर दर्ज किया है उसमें धारा पाँच सौ छह, पाँच सौ सात, एक सौ तिरपन, चार सौ बीस, चार सौ अड़सठ, चार सौ इकहत्तर, दो सौ एक, एक सौ बीस भी, एक छियासठ डी I T मतलब ये सारे धारा लगाए हैं। इनकी गिरफ्तारी भी हो गई। इतने धारा हैं कि बहुत लंबे समय तक ये जेल के अंदर रहेंगे अगर पूरी तरीके से करियर इनका बर्बाद हो चुका है कहीं ना कहीं। पूरे घटनाक्रम सुनाने का उद्देश्य आपको परेशान करना नहीं था, आपका दिल दुखाना नहीं था, बल्कि आपको जागरूक करना था, आपको सचेत करना था। देखते रहिए। जय।